Good morning students, welcome to BVN Learning Classes. Today we are going to start seventh lesson, The Last Leaf. तो स्टूडेंट, इस लेसन को मैं पहले पढ़ा चुका हूँ, आज मैं इसकी समरी बताऊंगा। तो देखिए, जॉन्सी नाम की एक लड़की को निमोनिया हो जाता है। उसका बिस्तर उस खिड़की के पास था जो सामने वाले घर की ईंट की दीवार की दिशा में खुलती थी। एक बहुत पुरानी सिरपेंचे की बेल ईंट की दीवार की आधी ऊपर तक चढ़ी हुई थी। शीत ऋतु थी और उसके पत्ते झड़ रहे थे। जॉन्सी के दिमाग में एक अजीब विचार आया। वह सोचने लगे कि जब इस सिरपेंचे का आखिरी पत्ता गिरेगा तो वह भी मर जाएगी। सिरपेंचे से प्रत्येक पत्ते के गिरने के साथ उसकी हालत बंद से बद से बदतर होती गई। उसकी सहेली शिव ने जॉन्सी के दिमाग में यह मूर्खतापूर्ण विचार निकालने की बहुत कोशिश की, किंतु सब व्यर्थ हुआ हुआ। जब सिरपेंचे पर केवल एक पत्ता रह गया तो जॉन्सी स्वयं को मृत्यु के लिए तैयार करने लगी। तब शिव ने अपनी सहेली की जान बचाने के लिए एक योजना सोची। रात को वह जब जॉन्सी सोई हुई थी तो शिव बेरमैन नाम के एक बूढ़े चित्रकार के पास गई और जोर की वर्षा हो रही थी। रात को सिरपेंचे का आखिरी पत्ता गिर गया। बेरमैन ने एक पत्ते को हरे रंग से रंगा जो बिल्कुल असली पत्ते की तरह प्रतीत होता गया था। अगली सुबह जॉन्सी जागी तो वह उसने आखिरी पत्ते को गिरने की प्रतीक्षा करने लगी, परंतु दो दिन और दो रातों के बाद भी पत्ता नहीं गिरा। उसने जॉन्सी के मन में एक नई आशा भर दी। उसकी हालत सुधरने लगी। जब वह पूरी तरह से खतरे से बाहर हो गई, शिव ने उसे बताया कि आखिरी पत्ता असली पत्ता नहीं था, बल्कि मात्र बेरमैन के द्वारा की हुई चित्रकारी थी। उसने उसे यह भी बताया कि रात को बेरमैन ने वर्षा में काम किया था, उसे निमोनिया हो गया और अगले दिन वह मर गया। बेरमैन की जीवन भर एक उत्तम चित्र बनाने की इच्छा थी, लेकिन वह उसे कभी आरंभ नहीं कर पाया था। किंतु अपनी मृत्यु से पहले उसने जो आखिरी पत्ते की चित्रकारी की थी, वास्तव में अति उत्तम कृति सिद्ध हुई। तो इस लेसन का कहने का अभिप्राय ये है कि मरने की इच्छा करना बिल्कुल पाप है। Thank you.